आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Royal Enfield Interceptor 650 की ईएमआई एंड down payment के बारे में। बाहर खड़ी है, मैं आपको दिखाता हूँ कुछ इस प्रकार से। प्राइस जो है चार लाख तेरह हज़ार रुपये है ऑन रोड जयपुर। चलते हैं बाहर और बात करते हैं ईएमआई एंड down payment के बारे में। मिनिमम सैलरी कितनी होनी चाहिए, क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन देना होगा, कितनी पर मंथ की ईएमआई की, कितना आपको जो है यहाँ पर आपको लोन मिलने वाला है और Down Payment कितना होगा, हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे। Let's start this video. एक बार यहाँ पर देख लेते हैं बाइक स्टार्ट करके न्यूट्रल में है कि नहीं है। न्यूट्रल में करनी पड़ेगी पहले ये बाइक, न्यूट्रल में नहीं है। सबसे पहले मैं आपको एग्जॉस्ट नोट ही सुनाऊंगा इस शानदार बाइक का, because that is very mesmerising. जो बाइक न्यूट्रल में आ चुकी है। So let's start the bike and crank the motor firstly.
सबसे पहले यहाँ पर बात कर लेते हैं मिनिमम सैलरी के बारे में। तो लगभग आपकी 25 से तीस हज़ार रुपये जो है प्रति महीना मिनिमम सैलरी होनी चाहिए ना। आपके अगर यहाँ पर बिजनेस करते हो तो आपकी 4 लाख रुपए की मिनिमम आईटीआर होनी चाहिए पर एनम की। जो बाइक है काफ़ी बढ़िया आती है एंड यहाँ पर जो है आपको काफ़ी अच्छी पावर आउटपुट देती है। साथ में यहाँ पर बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में। तो आपको अपना आधार कार्ड देना होता है, पैन कार्ड देना होता है, ड्राइविंग लाइसेंस देना होता है, अकाउंट पे ही चेक देना होता है। अगर आप यहाँ पर बिजनेस करते हैं तो 2 साल की करेंट ईयर की आईटीआर देनी होती है और अगर आप यहाँ पर जॉब करते हैं तो आपको 6 महीने का बैंक स्टेटमेंट देना होता है। साथ में यहाँ पर अगर आपका खुद का खरीदा हुआ घर है, जिस घर में आप रहते हैं, लाइक आपकी फैमिली का है, मतलब आपके पापा मम्मी चाचा दादी दादा दादी, मतलब फैमिली में से किसी का भी घर है आपका खुद का खरीदा हुआ, एंड अगर आप रेंट पे नहीं रहते हैं तो आपको यहाँ पर बाइक लोन कराना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। यहाँ पर एक एग्जांपल के थ्रू हम बात कर लेते हैं कितना मिनिमम Down Payment कर सकते हैं, कितनी ईएमआई आएगी, कितना लोन अमाउंट मिल सकता है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल के तौर पर ही आप लीजिएगा, बिकॉज आपके यहाँ पर इनकम के हिसाब से, आपकी जो है यहाँ पर सिबिल स्कोर के हिसाब से सब चीज़ें अलग हो सकती हैं। तो चार लाख तेरह हज़ार रुपये जो है बाइक का प्राइस है, मतलब four lakh thirteen thousand rupees. यहाँ पर अगर हम बीस परसेंट की Down Payment करते हैं तो मतलब eighty two thousand six hundred rupees की Down Payment करते हैं, मतलब बयासी हज़ार छः सौ रुपये की आप Down Payment करते हो। तो आपके पास जो लोन अमाउंट बच के आता है लगभग तीन लाख तीस हज़ार चार सौ रुपये बच के आता है, मतलब three lakh thirty thousand four hundred rupees का आपको लोन अमाउंट मिलेगा। साथ में अगर हम यहाँ पर eight percent per annum flat rate of interest ले लेते हैं एंड साथ में अगर आप पाँच साल के लिए यहाँ पर लोन लेते हो, मतलब साठ महीनों के लिए, तो आपकी यहाँ पर पर मंथ की ईएमआई आती है लगभग सात हज़ार सात सौ दस रुपये, मतलब seven thousand seven hundred ten rupees. And अगर आप यहाँ पर पाँच साल की जगह सिर्फ तीन साल का लोन लेते हैं, मतलब छत्तीस महीनों का लोन लेते हो तीन लाख तीस हज़ार चार सौ रुपये का, तो आपकी पर मंथ की ईएमआई आती है लगभग ग्यारह हज़ार तीन सौ इक्यासी रुपये, मतलब eleven thousand three hundred eighty one rupees जो है आपको तीन साल तक देने होंगे। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप लोन लेने के बजाय फुल पेमेंट में बाइक लो, बट फिर भी अगर आपको लोन लेना पड़ रहा है तो आप डेफिनेटली यहाँ पर जो है लोन ले सकते हैं। लोन लेना बहुत आसान है, इतना कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आपको लोन नहीं मिल रहा है तो आप अपने पेरेंट्स के नाम पे या फिर अपने भाई के नाम पे लोन ले सकते हैं अगर वो जॉब करते हैं। एंड डेफिनेटली आप अगर खुद का इनकम सोर्स है आपका तो उसके थ्रू आप जो है वो पैसा चुका सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर कैसी लगती है बाइक कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। पर्सनली मुझे Interceptor 650 one of the best bikes लगती है इंडियन मार्केट में बिकॉज़ जिस प्राइस पॉइंट में आती है बहुत अच्छा पावर आउटपुट है। यहाँ पर 648 सीसी का इंजन देखने को मिलता है। यहाँ पर ओवरऑल आपको जो है 48 B H P fifty two newton metre of torque देखने को मिलता है। सो जो थ्रो है यहाँ पर इंजन की पावर का वो भी बहुत बढ़िया है। छः गियर आते हैं, स्मूथ गियर शिफ्ट्स है, वेरी पावरफुल बाइक। मैं कहूँगा बिगनर्स के लिए नहीं है, थोड़े एक्सपीरियंस राइडर्स ही इस बाइक को ख़रीदें जो पहले बाइक्स चला चुके हैं, मतलब दो तीन साल एटलीस्ट, जो मिड कैपेसिटी वाली बाइक्स होती हैं। बाकी यहाँ पर जो है बाइक की हैंडलिंग अच्छी है, थोड़ी सी हैवियर साइड पर है, बट चलाने में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मज़ेदार है। अब तो लोडेड विद टेक हो चुकी है यहाँ पर, एलईडी हेडलाइट क्लस्टर एंड जो है यहाँ पर आपको यूएसबी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलता है, बेटर ट्यून इंजन देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पर जो है आपको तो एलॉय व्हील्स का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। वैसे ये स्पोक व्हील्स वाला ऑप्शन है, ये सबसे top of the line colour है जो आपको देखने को मिलता है मार्क टू। एंड प्राइस जो मैंने आपको बताई चार लाख तेरह हज़ार रुपये है। ये ओल्डर वर्जन आप देख सकते हैं बेकर एक्सप्रेस। वैसे Baker Express is one of my favourite colours. बाकी आपका क्या मानना है इस बाइक के बारे में, आपको कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में बताएगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक जरूर करेगा, शेयर जरूर करेगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जरूर कर लीजिए। साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलेगा। इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, यहाँ लिख के आ रहा होगा Throttle हैंडल। मिलते हैं आपसे वीडियो में। Thanks for part bye bye.